हेलो फ्रेंड्स, विजन अकेडमी वेलकम्स यू, मैसेल प्रसांसर, तोड़े भी शाल दू एक्सराइज 8.2 फ्रॉम दू चेटर लिनियर इक्वेशन्स, एक्सराइज 8.1 आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो इस महां से जाके आप उस सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेजिए, और अपने फ्रेंड को भी शेर कीजिए, है ना, तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर देते हैं, let's get started, यहां पर question दे रखा है, three times a number, decreased Wi-Fi, give the result 16, यानि पहला question हम करेंगे, three times a number, let the number x, यह मान हम, तो यहां पर number हमने x मान लिया है, अब क्या कह रहा है, three times a number, three times a number, decreased by five, यानि कि according to question लगा दो, according to question, 80Q, इसका मतलब बहता है, according to question, 80Q लिख देंगे, इसका मतलब according to question, क्या कह रहा है, three times a number, number माना था हमने x, है ना, इसका करना है three times, और उसमें से decrease करना है five को, decrease करना है five को, तो the result is sixteen, यानि कि जो result होता है, वो sixteen हो जाता है, समझ गए ना आप लोग, very good, अभी हो जाएगा, three x equals to sixteen, minus five इदर जाके, plus का five, यानि कि, x equals to sixteen plus five, twenty one होता है, और यह three इदर multiply का है, three आगया इदर अपान में, ठीक है ना, अब x equals to कितना आ गया, three कितने जा twenty one होता है, यानि कि जो answer होगा, वो seven हो जाएगा, ठीक है ना, तो पहला question आपको इस तरह सॉल्व करना है, अब question number two करते हैं, question number two में क्या कह रहा है, the sum of three consecutive multiples of three, three के three multiples है, यानि three की table के कोई तीन number है, तो जब consecutive multiples की बात करते हैं, तो बहाँ पर पहला लेंगे हम, three x, फिर three x plus three, and three x plus six, ये number लेंगे, लिख लेते हैं, तो यहाँ पर हमने तीन multiple ले लिए, let the three multiples of three are, ये पहला 3 x ले लिए, दूसरा 3 x plus three, और तीसरा 3 x plus six, अब क्या कहरा है, इनका sum, क्या कहरा है, इनका sum है ना, कितना है, three, three, three है, तो इनका हम sum निकालेंगे, कैसे, लिख देंगे 80 q, लब 80 q means according to question, यानि कि पहला 3 x है, अगला है 3 x plus three, और अगला है 3 x plus six equals to three, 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 ठीक है, अब इनको add कर देजिए, ये 3 x, 3 x, 3 x किता हुआ, 3, 3, 6, 6, 3, 9, ये हो गया 9 x plus, यहाँ पर नमबर 3 है, और ये 6 है, 6 और 3 कितना होता है, 9, है ना, यहाँ पर इसको 9 लिख देंगे, और एक कस्टू में 333 है, यहाँ तक समझ में आया, ठीक है, अब ये 9 x equals 2 हो जा जाएगा, 333 plus 9 धर जाके, माइनस का 9, है ना, कितना हो जाएगा, माइनस का 9, यानि कि 9 x equals 2, 3, 3, 3 minus 9, या, 9 x equals 2 कितना हो गया, 13 में से 9 लिया, 4, है ना, कितना बचा, 2, यानि कि 24 और 324 बचा है, 9 x equals to 324, चलिए इसको अगले पेश पर करते हैं, यानि कि क्या आया था हमारा, 9 x equals to 324, x equals to 324, अपॉन्मेंट 9, या, x equals to कितना, 9 3 या 27, है ना, कितना बचा, 554, 9 6 या 54, x equals to 336 आया, तो नमबर कितने हो जाएंगे, the 3 numbers are, numbers कौन कौन सो जाएंगे, एक तो 3 x था, यानि 3 into 36 कर देंगे, 3 into 36 कर देंगे, दूसरा, 3 x plus 3, 3 into 36 plus 3 कर देंगे, तीसरा क्या था, 3 into 36 plus 6 माना था हमने, है ना, हर बार में 3 या बढ़ रहा था, तो ये कितना हुआ, 3 6 था, 18 कर देंगे, यानि पहला नमबर 208, अगला 208, उसमें 3 एड़ कर दिया, यानि कि 201, 111 आ गया, और यहाँ पर 208 में 6 एड़ करेंगे, तो, 114, ठीक है, यानि कि यह जो नमबर होंगे, यह 3 नमबर यही हो जाएंगे, 108, 111, 114, यानि यही आपका solution हो गया, समझ गया ना, यानि कि जो नमबर यहाँ हमने यह माने थे, यह, यहाँ पर हमने x गळोप उट कर दी, तो, अगले हमाई नमबर आ गए, निकल के, अब हम आगे करते हैं, the length of a rectangle is 16 meter less than the two times its breadth, length जो है rectangle की, 16 meter कम है, breadth की double से, तो length को मानेंगे, क्या, यहाँ पर breadth को मानेंगे x, तो length उसका double कर देंगे, उसके बाद लगाते हैं, यहाँ पर breadth को हमने x मान लिया है, length हो जाएगी, इसकी double, यानि की 2x, और, नहीं, sorry, length किती हो जाएगी, 16 meter less, two times the breadth, breadth की double से 16 meter कम, यानि की breadth तो यह रही, इसका double, है ना, इससे 16 meter कम, यह है length of rectangle, 16 meter less, two times its breadth, यानि breadth की double से 16 meter कम, समझ गए, अब क्या कह रहा है, कि जो perimeter दे रखा है, वो 112 दे रखा है, तो हमें पता है perimeter की formula क्या होता है, perimeter formula क्या होता है, बताओ, perimeter equals two होता है, two bracket में L plus B, यह कितना दे रखा है, 112, 112 दे रखा है, ठीक है, तो two का two लिखेंगे, length की जगए पर यह रख देंगे इतना, two x minus 16, क्या लिख देंगे, two x minus 16, और यह जो plus है, plus की जगए पर plus लगाएंगे, और B की जगए पर हमने B क्या माना था, x माना था यह वाला, तो B की जगए पर हम यहाँ पर x लख देंगे, equals to 112, यह हो गया two, और यह 2x plus x कित्ता होता है, 3x हो जाता है, अब माइनस का 16 equals to 112, two की मल्टिप्लाई अंदर कर देंगे, 23 जा, 6x माइनस 16 जा, 32, है ना, equals to 112, यह 6x equals to हो जाएगा, कितना, 112, और माइनस 32 हो जाएगा, प्लस का 32 हो जाएगा, समाज़े गए, यानि कि 6x equals to कितना हो गया, इसको हम एड़ कर देंगे, 2 और 2, 4 होता है, और 3 और 1, 4 होता है, और 1 होता है, यानि कि x equals to हो जाएगा, 114, अपन में 6, ठीक है, या x equals to कितना हो जाएगा, 6 बन जा 6, और 6, 9 जा 54, यानि x equals to 19 आया, तो हम लिख सकते हैं कि जो ब्रेथ होगा, वो 19 सेंटीमीटर हो जाएगा, सेंटीमीटर ने, मीटर सॉरी, क्योंकि सारे आंसर जो है, वो मीटर दे रहे हैं, ब्रेथ 90 मीटर, और लेंथ जो हो जाएगी, वो कितनी हो जाएगी, 2 x minus 16, यानि 2 into x जगया पर 19 रखना है, और minus 16, यानि कि लेंथ कितना आया, 19 रूजा 38, 38 minus 16 करना है, यानि कि 38 minus 16 कितना आया, बताओ, 32, ठीक है, मीटर, यानि ब्रेथ ही आ गई, और लेंथ यहाँ पर आ गई, इसी के साथ ये कुश्चन समापत होता है, ठीक है, अब हम अगला करेंगे, कुश्चन नमबर 4 देखो, ट्वाइस अ नमबर इंक्रीजड बाई 5, दे सेम एज थ्री टाइम दे नमबर डिक्रीज बाई 8, फाइंड दे नमबर, ये बहुत ही एजी कुश्चन है, मैं आपको बता दे रहाँगा को करना क्या है, उसी नमबर का 3 टाइम करके, हम 8 माइनस कर दें, तो वो उसके बराबर हो जाता है, तो अब क्या करना है, इधर का उधर ले जाएंगे, और सॉल्व कर लेंगे, तो ये कुश्चन आपका, होम बग में रहेगा, ठीक है ना, इसका कुश्चन नमबर, तो लिखेंगे, लेट, पैन, की कॉस्ट, X मानेंगे, नोटबुक की कॉस्ट, नोटबुक की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, 162, माइनस, X, ये ध्यान रखो, अगर दो चीजों की कॉस्ट दे रखी होती है, तो एक की X मानेंगे, की दूसरे के लिए, उसमें से दूसरे को, माइनस कर देते हैं, यानि, 162 मानस, 162 मानस, X हो जाएगी, अब क्या कह रहा है, चलो, according to question लगाते हैं, फिर जो कहेगा, वो हम करते जाएंगे, according to question, कह रहा है, the cost of pain is 30 more than, 5 time the cost of notebook, 30 ज्यादा है, 5 time cost of notebook की, यानि कि ये notebook की cost है, है ना, notebook की जो cost है, इसका क्या करना है, 5 time करना है, ठीक है, और इसमें क्या करना है, 30 ज्यादा कर देना है, तो जो pen की cost है, उसके बराबर हो जाता है, ये कह रहा है यहाँ पर, यानि कि notebook की cost का, 5 time से 30 ज्यादा कर दें, तो वो pen की cost की बराबर होता है, अब इसको solve कर लेंगे, कैसे, 5 की multiply बन 62 में करेंगे, 5, 2, 10, 5, 6, 30 जा, 30 और one carry 31, 5 बन जब 5 बत्री, 810 आ गया, माइनस का 5x, पिलस का 30, एक्वास टू एक्स, इसको हम यहाँ पर कर लेते हैं, यानि कि, 810 प्लस 30, 840 हो जाएगा, एक्वास टू एक्स, माइनस 5x एदर जाके, प्लस का 5x हो गया, 5x प्लस x, 6x, यानि कि, 840 एक्वास टू, 6x, एक्स एदर अप्वान में आ जाएगा, ओ स्वारी, 6 अप्वान में आ जाएगा, 840, और अप्वान में, रुको, 840 के अप्वान में, 6 एक्वास टू, x, काट देंगे, 6 बंज़ा 6, 24, 64 एद 94, और, 0, यानि कि, x वेलू, 140 आ गई, यानि कि, क्या हुआ, पैन हो गया, 140 का, 140 का, रुपीज का सिंबल लगा लेना, और नोट्बुक की कास्ट, नोट्बुक की कास्ट कित्ती हो जाएगी, 162 माइनस, 140 कितना हुआ, 22, यहां भी रुपीज का सिंबल लगा लेना, तो यह इसका, आंसर हो गया, ठीक है ना, पैन तो भी बहुत नहींगा, पापी सस्ती है, क्या बात है, चलिए, इसको आपनो डाउन कर लेना, आगे करते हैं, प्रजेंट एज अफ बानी, इस फोर टाइम दा प्रजेंट एज आफ एर सिस्टर माला, यानि कि जो बानी की एज है, वो फोर टाइम है, अपने सिस्टर माला से, तो यहां भी करते हैं, लेट, प्रजेंट एज आफ माला, चलिए उसको लिख लेते हैं, साफ साफ, तो यहां पर हम माल लेते हैं, माला की एज जो है वो, एक्स है, तो बानी की एज कितनी हो जाएगी, बताओ, यहां प्रजेंट एज आफ हर सिस्टर माला की, एज का बानी जो है, ठीक है, अब after 10 years, 10 साल के बाद ये माला कितने हो जाएगी, माला की age 10 साल बढ़ जाएगी, है ना, माला की age 10 साल बढ़ जाएगी, यानि कि x प्लस 10 हो जाएगी, कितनी x प्लस 10 हो जाएगी, और बानी की age 10 साल के बाद, बानी की age भी 10 साल बढ़ जाएगी, यानि कि अभी 80 क्यों लगा देंगे जो अभी तक लगाते आए हैं क्या कहरा दस साल के बाद ट्वाइस बानी एज बिल भी 4 टाइम माला एज दस साल के बाद बानी की एज का कट ट्वाइस करें यानि कि हम 4X प्लस 10 का ट्वाइस करें है ना और माला की एज का 4 टाइम कर दें ये X प्लस 10 का इसका 4 टाइम कर दें तो ये दोनों इक्वल हो जाते हैं तो इनकी प्रजेंट एज पता करनी है तू की मल्टिप्लाई 4 एक्स करेंगे इतना हो जाएगा 8X 2 टेंजा 20 यहां हो जाएगा 4X और 4 टेंजा 40 यहीं कर लेते हैं चलो इसको देखते हैं आता है कि नहीं 4X इदर ले आएंगे लेफ्ट साइड में और 20 राइट साइड में ले जाएंगे यहां पर 8X अपनी जगे रहेगा 4X इदर आया तो माइनस का 4X हो गया ठीक है और इदर 40 लिखा हुआ था और 20 इदर जब मूब करेगा तो माइनस का 20 हो जाएगा ठीक है माइनस का 20 हो जाएगा अब 8X में से 4X गया बचा हमारा 4X और 40 में से 20 गया 20 यानि X equals to 20 upon 4 या X equals to 5 X5 यानि की माला की जो प्रजेंटेज है माला जो हो जाएगी कितने साल की 5 यर की और वानी का क्या है 4 टाइम X यानि की 5 इंटो 4 20 यर्ज वानी जो है वो 20 साल की होगी प्रजेंट में ठीक है तो इस तरह से यह कुश्चन को करते हैं तो यह आप लोग नोट डॉन कर लीजि देखिएगा यहाँ पर मीरा इस नाव 10 यर ओल्डर दैन इस ट्विन ब्रादर आफ्टर ट्री यर फ्रॉन नाव थ्राइस हर एज विल फोर टैम सम अफ हर ब्रादर इस दैन फाइंड मीरा प्रजेंट एज तो इस कुश्चन में कह रहा है कि मीरा के दो जुड़मा भाई ह तो दोनों की एज अभी हम क्या करते है मीरा के ट्विन ब्रादर की एज हम एक्स एक्स एयर मान लेते हैं ठीक है एक्स एयर हो गई एक्स एर और मीरा की एज कितनी हो जाएगी उनसे ये दस्ताल बड़ी है यानि ये एक भाई उसका एक साल का है तो मीरा कितनी हो जाएगी एक्स प्लस टैन एर की हो जाएगी ठीक है ना कितनी एक्स प्लस टैन एर की हो जाएगी अब क्या करना है तीन साल बाद मीरा के भाई की एज कितनी हो जाएगी जोड़ा भाई की तीन साल बाद X प्लस तीन साल का वो हो जाएगा और दूसरा बाला जोड़ा भाई होगा वो भी X प्लस तीन साल का हो जाएगा और तीन साल के बाद मीरा की एज कितनी हो जाएगी अभी x plus 10 है तो उसमें 3 साल बढ़ जाएंगे यानि x plus 10 में 3 और add कर देंगे तो 3 साल के बाद मीरा की एज इतनी हो जाएगे कितनी हो गई? x plus 13 मीरा की एज 3 साल के बाद यह हो गई अब लगाते हैं according to question after 3 years from now thrice her age यानि thrice her age का मतलब मीरा की एज का 3 साल मीरा की एज x plus 13 है इसका क्या करना है? 3 time कर देना है फिर क्या? 4 time the sum of her brother's age thrice her age will be the 4 time the sum of her brother's age तो sum of her brother age का 4 time करना है brother की एज का sum करना है brother कितने साल का है 3 साल बाद? x plus 3 साल का पहला वाला है चोटा वाला मतलब twin वाला दो भाई है ना इसके दोनो x plus 3 साल के हैं तो एक भाई x plus 3 साल का है और दूसरा भाई हमको और उसका x plus 3 साल का लिखना पड़ेगा हमको क्योंकि भाई उसके दो है दोनों की age सेम है इसकी बेज सेम होगी इसकी बेज सेम होगी तो दोनों को हमें क्या करना था? add करना था? तो हमने दोनों को add कर दिया दोनों की age का sum का क्या बोल रहा है? यह 4 टाइम बोल रहा है question में इनकी एज का 4 टाइम बोल रहा है अब हमें इसको solve करना है 3 की multiply x में करेंगे 3 x 13 तरी जा 39 और यहाँ x और यह x मिला के 2 x हुआ 4 यहाँ लिखो bracket माईर 2 x और 3 और 3 6 ठीक है इसको next page solve करते है कहां गया 3 x प्लस 39 एक्कोस टू यहाँ लिखेंगे 3 x प्लस 39 एक्कोस टू कितना है 4 ब्रैकेट में 2 x प्लस 6 4 की multiply 2 x में करेंगे 8 x हो जाएगा अब यह 4 की multiply यहाँ इस 6 में भी करनी है 4 सिक जा 24 प्लस 24 ठीक है 8 x इदर लिखेंगे काल का हो जाएगा माइनस का हो जाएगा यानि 3 x माइनस 8 x हो जाएगा और 24 वहीं रहना है 39 एदर जाएगा माइनस का 39 हो जाएगा ठीक है 8 x मेंसे 3 x जाएगा 5 x आएगा क्योंकि यह माइनस का जाएगा तो माइनस का साइगा और इदर 9 में से 4 गया 5 त्री में से 2 गया 1 यह माइनस का 15 अब दोनों तरफ माइनस 9 लगा हुआ है तो माइनस 9 से माइनस 9 जो है यह cancel हो जाएगा 5 x इक्कलस तो 15 बचा यानि की age जो है वो 30 साल है और पूछा क्या है find mira's present age तो mira की present age कितनी हो जाएगी उसमें 10 साल add हो जाएगी है ना तो लिख देंगे mira's present age equals to 10 plus 3 13 years हो जाएगी क्लियर हुआ यह question ठीक है अब हम आगे बढ़ते हैं question number 8 three consecutive integers are such that taken when taken in ascending order and multiplied by 246 respectively their sum is 160 find integers तीन लगातार के integer है यानि की पहला x होगा दूसरा x plus 1 होगा तीसरा x plus 2 होगा तीन नमबर लगातार हम यह मानेंगे let first integer इतना second integer इतना third integer इतना ठीक है उसके बात कह रहा है उनको ascending order हम लिख लिए तो ascending में लिखे हुए हैं और उनको multiply करनी है पहले में 2 की दूसरे में 4 की तीसरे में 6 की इसमें 2 की multiply करनी है पहले बाले में के आए सपोज x12 आता है तो 13 और 14 दो नमबर और भी निकल के आ जाएंगे तो यह question आप लोग homebook में करोगे question number 9 में कह रहा है कि कोई isocell triangle है isocell triangle में क्या होता है कि दो साइड बरावर होती है यानि यह साइड इसके बरावर होती है है न और उन्होंने base दे रखा है इसका 7.9 यह 7.9 cm है और perimeter दे रखा है यानि तिनों साड़ों को sum दे रखा है तो जो equal side है वो नहीं दे रखी तो इसको हम x मान लेंगे जब यह x है तो यह भी x होगा यानि x plus x plus 7.9 equals 2 में 16.7 x plus x plus 7.9 यानि कि यह तीन साड़ हो गई एक x यह x और यह 7.9 इन तीनों को जब add करेंगे तो 16.7 आ रहा है clear है तो यह भी आप लोग घूंबक में करोगे इसके बाद the sum of two numbers is 85 if one number exceeds the other way 25. find two numbers दो number का sum 85 है यानि एक number x लेंगे तो दूसरा हो जाएगा 85 minus x समझ लो इसको ठीक है if one number exceeds the other by 25 एक number दूसरे से 25 ज़्यादा आए अगर इसमें से यह घटा दें दूसरा number पहले से दूसरा number घटा दें तो answer 25 आता है solve करेंगे x की value आ जाएगी है न और दूसरा number उसमें 25 add कर देंगे तो उसकी value भी आ जाएगी समझ गए न तो यह आप लोग home work में करोगे ठीक है या कर दूँ चलो उसको कर लेते हैं नहीं आपको खुद करोगे हम नहीं करेंगे ज्यादा लंबा video हो जागा नहीं तो फिर यह नहीं आता है तो मुझे whatsapp पे बता देना मैं आपको करके दिखा दूँगा इसको ठीक है कोई rational number है उसको multiply की जाती है 3.2 से और subtract किया जाता है 5.12 से तो minus 6.7 मिलता है तो rational number क्या हो तो यहाँ पर हम क्या करना है हमें late number x मानेंगे ठीक है नमबर जो है वो x हो जाएगा अब क्या कहरा है कि number को multiply करना है 3 upon 2 से यानि कि x को multiply करेंगे 3 upon 2 से एक नेट तो यहाँ पर 3 upon 2 से multiply करनी है उस number की ठीक है यह हमने multiply कर दी इसको साफ साफ लिख लो 3 upon 2 into x ठीक है अब क्या करना है multiply करने के बाद इसको गटाना है किसे 5 upon 12 से यानि 5 upon 12 से हमको इसको subtract करना है राइटिंग बहुत गंदी हो रही वही क्या बात एक नेट वेट करों तो यानि कि 5 upon 12 से 3 upon 2 की multiply करके x से गटाएंगे तो जो answer होगा वो मिल रहा है हमको minus का 6 upon में 7 यह मिल रहा है अब इसको solve करेंगे यह 5 upon 12 आए गया और 3 की multiply action करें तो यहाँ पर minus 3x और upon में 2 आ रहा है और equals to minus का 6 upon में 7 आ रहा है अब क्या करना है देखो यहाँ पर LCM ले लेंगे 3 upon 2 और यह 5 upon 12 यानि कि यहाँ 12 है यहाँ 2 है 12 2 का LCM 12 रहेगा तो upon में हम रखेंगे 12 ठीक है अब 12 बंचे 12 बनाया बन की multiply 5 में करेंगे यहाँ उपर तो 15 जा 5 minus का minus अब 2 6 है 12 होता है न तो 6 की multiply उपर यहाँ पर 3x कर देंगे 6 3 जा 18 x आ जाएगा यहाँ पर और equals to में minus का 6 upon 7 given है अब cross multiply करेंगे 7 की multiply यहाँ हो जाएगी और 12 multiply मानस 6 में जब 7 multiply 5 करेंगे तो 75 जा 35 minus 78 जा 18 जा 126 और x ठीक है equals to 126 जा 84 minus का 84 यहाँ तक समझे में आया है cross multiply करने पर अब क्या करेंगे 35 दल ले जाएंगे यानि की minus का 126 x equals to minus 84 और minus का 35 हो जाएगा minus 84 minus का 35 हो गया यानि की minus 126 x equals to जब इसको add करेंगे तो 459 हुआ है ना 45983 11 क्या यह सही जा रहा है देख लेता हूं नहीं आप ठोड़ा सा गस्टेक हो रही है यह 12 की multiply जो है वो 6 में होनी है तो यहाँ पर कितना आएगा 72 आएगा ठीक है ना यहाँ पर 72 हम इसको कर लेंगे 12 की multiply 6 परेंगे 12 6 या 72 होता है तो यहाँ पर 72 लिखना है यह 72 है ठीक है और 72 minus का 72 है मानस का 35 है तो दोनों मानस के है तो add हो जाएंगे यह हो गए 5 to 7 और 307 10 107 आया वही मानस का अब क्या करेंगे इस मानस 3 से इस मानस 3 को काट देंगे अब बचाएगा x equals to 107 और 126 आ जाएगा यहाँ पर upon में तो यही fraction होगा इसका ठीक है समझ गया अब यह 16 years from now गोपी age will be 5 time his presentation what is his presentation गोपी की present age x मानेंगे 16 साल बाद x plus 16 हो जाएगी ठीक है अब यह कह रहा है कि गोपी की जो age होगी वो 5 time हो जाएगी प्रजेंटेज की यानि कि प्रजेंटेज x थी इसका 5 time है वो इसके बराबर हो जाएगी इसको solve कर लेंगे इसका answer आ जाएगा ठीक है ना यानि कि क्या हो सकता है इसको बताओ 4 years आ जाएगा यानि कि 5 years से रहा और इससे दो जाएगा 5 years मानस x तो 5 x मानस x 4 x 4 x equals to 16 x equals to 4 तो यह आप लोग अपने आप करोगे इसी के साथ ही वीडियो खतम होता है अगर आपको कोई doubt हो तो आप लोग को WhatsApp पे पूछ सकते हो और बच्चे वे कुशन आपको home back में करने है आज के लिए से बूर में इतना ही ओके थैंक यू